नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए एक नजर डाल लेते हैं कि Bollywood में क्या चल रहा है। सुशांत सिंह राजपूत का साल 14 जून 2020 में निधन हुआ। एक्टर के निधन के बाद उनके परिवार ने कथित रूप से rhea chakraborty पर सुशांत सिंह राजपूत को आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाया था।
लंबी जांच-पड़ताल के बाद एक्ट्रेस को ड्रग्स केस मामले में गिरफ्तार भी किया गया था। हालांकि 28 दिनों के बाद उन्हें जमानत पर जेल से रिहा कर दिया गया था। सुशांत सिंह राजपूत केस के बाद rhea chakraborty की विदेश यात्रा पर भी कोर्ट ने रोक लगा दी थी, लेकिन अब इस मामले में एक्ट्रेस ने राहत की सांस ली है, क्योंकि मुंबई की विशेष अदालत से उन्हें विदेश यात्रा की अनुमति मिल गई है। मुंबई की एक विशेष अदालत ने सुशांत सिंह राजपूत की मौत से संबंधित ड्रग्स मामले में आरोपित अभिनेत्री rhea chakraborty को अपने परिवार के साथ विदेश यात्रा की अनुमति दे दी है। अदालत ने उन्हें होली के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए श्रीलंका जाने की अनुमति भी दे दी है।
janhvi kapoor ने कल यानी 6 मार्च को अपना 27वां जन्मदिन मनाया। जाह्नवी हर साल जन्मदिन पर तिरुपति मंदिर के दर्शन करने जाती है।
इस बार भी वो अपने जन्मदिन पर भगवान का आशीर्वाद लेने पहुंची। जाह्नवी के साथ उनके रूम बॉयफ्रेंड शिखर पहाड़िया भी तिरुमाला गए थे। उनका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वहीं जाह्नवी के बेस्ट फ्रेंड orry भी उनके साथ दर्शन करने गए थे। जाह्नवी साउथ इंडियन लुक में मंदिर के बाहर नजर आई। उन्होंने लाल साड़ी पहनी हुई थी। इस साड़ी लुक को जाह्नवी ने गोल्डन झुमके और नेक पीस से कंप्लीट किया हुआ था। अपने बर्थडे पर लगभग हर बार ही janhvi kapoor तिरुमाला तिरुपति दर्शन करने पहुंचती है। जाह्नवी ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि वो वहां क्यों जाया करती है। उन्होंने बताया कि उनके लिए मंदिर बेहद खास है।
बुधवार रात मुंबई के पाली हिल इलाके में स्थित नवरोजी हिल सोसाइटी में एक 17 मंजिला बिल्डिंग के 14वें फ्लोर पर आग लग गई थी।
इस बिल्डिंग के 15वें फ्लोर पर Bollywood एक्ट्रेस jacqueline fernandez का फ्लैट मौजूद है। हालांकि बड़ी बात यह रही कि फायर ब्रिगेड ने डेढ़ घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया और इस घटना में कोई आहत नहीं हुआ। रिपोर्ट्स के माने तो यह आग बिल्डिंग के 14वें फ्लोर पर मौजूद एक किचन में लगी थी। हालांकि इसके असली कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है। जैसे ही इस आग का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो जैकलिन के फैन अपनी चिंता जाहिर करने लगे। जैकलिन का लेविश 5 BHK apartment इस बिल्डिंग के 15वें फ्लोर पर है। उनके इस अपार्टमेंट की इंटीरियर डिजाइनिंग शाहरुख खान की वाइफ गौरी खान ने की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के माने तो 2557 स्क्वायर फुट एरिया में फैले इस अपार्टमेंट में क्लब हाउस, जिम और स्विमिंग पूल की फैसिलिटीज भी हैं।
साल 2012 में रिलीज हुई सलमान खान और कैटरीना कैफ की फिल्म एक था टाइगर सुपरहिट साबित हुई थी।
अब इस फिल्म के डायरेक्टर कबीर खान ने एक इंटरव्यू में बताया कि फिल्म की शूटिंग के दौरान सलमान और कैटरीना दोनों ही uncomfortable थे। हाल ही में director Kabir Khan casting director Mukesh Chhabra के अपकमिंग पॉडकास्ट में इंटरव्यू देने पहुंचे।
यहाँ उन्होंने फिल्म एक था टाइगर का जिक्र करते हुए कहा कि कैटरीना को हम पहले ही जोया के लिए साइन कर चुके थे, फिर हम सलमान के पास गए। ये वो स्टेज थी जब दोनों का ब्रेकअप हुआ था, दोनों एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल नहीं थे। मुकेश के पॉडकास्ट के इस प्रोमो में कबीर के अलावा फराह खान, हंसल मेहता, इम्तियाज़ अली और राज एंड डी के समेत कई डायरेक्टर्स नजर आ रहे हैं। ये सभी अपनी फिल्मों की कास्टिंग के पीछे के मज़ेदार किस्से सुना रहे हैं।
सेलिब्रिटीज के साथ भीड़ के बीच धक्का मुक्की और बदतमीजी की खबरें अक्सर सुनने को मिलती है। अब इसका शिकार साउथ की एक पॉपुलर एक्ट्रेस हो गई है।
बीच इवेंट में एक फैन ने काजल अग्रवाल को सेल्फी लेने के दौरान गलत तरीके से हाथ लगाया, जिसके बाद वो नाराज हो गई। फैन ने यह हरकत खचाखच भीड़ के बीच में की। इसके बाद काजल ने इस पर तुरंत रिएक्ट किया और अपने एक्सप्रेशन से पीछे हटने का इशारा भी किया। अभिनेत्री हाल ही में हैदराबाद में एक स्टोर के लॉन्च पर पहुंची थी, जहां काजल के साथ उनके पिता विनय अग्रवाल भी मौजूद थे। एक्ट्रेस इवेंट में भीड़ के बीच खड़ी थी, तभी एक फैन उनके साथ सेल्फी लेने आया और एक्ट्रेस के कमर पर हाथ रखने लगा। काजल इस हरकत से नाराज हो गई। एक्ट्रेस ने हाथ का इशारा दिखाकर उसको समझाया। उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। हालांकि सिक्योरिटी ने तुरंत काजल अग्रवाल को प्रोटेक्ट किया।
Bollywood से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।